एक बार एक बेंगॉली पोईट ने ये बात बोली थी बांगला मोदेर भाषा, बांगला मोदेर गॉर्बो, बांगला मोदेर आशा यानि बांगला हमारी भाषा है, बांगला हमारा गर्व है और बांगला ही हमारी आशा है बांगला फ्रेंच के बाद दुनिया की दूसरी सबसे आर्टिस्टिक और सबसे ब्यूटिफुल लैंगवेज माना जाता है बांगला पूरे दुनिया में बोले जाने वाली भाशाओं में साथवे नंबर पे है और इंडिया में दूसरे नंबर पे है कुल मिला के पूरे दुनिया में 210 मिलियन लोग बांगला को अपना first language मानते है बांगला बांगला देश की national language है और भारत के राज्य वेस्ट बेंगॉल और त्रिपुरा की official language है बांगला असाम और अंदमान और निकोबार आइलेंड की second official language भी है बांगला Sierra Leone नाम का एक देश का भी official language है जिसके government ने बेंगॉली लोगों को सम्मान देने के लिए अपने देश का official language बांगला को बनाया है 21 February 1952 को धाका युनिवर्सिटी को students ने बेंगॉली language movement स्टार्ट किया पूरे पाकिस्तान में बेंगॉली language को सम्मान दिलाने के लिए जिसकी वज़े से बहुत सारे students की मौद भी हुई उस incident के बाद युनिसको ने बोला कि हम सारे आश्चरे चकित है बेंगॉली लोगों के अपने बांगला भाषा के प्रती जुनून देखके कि वो अपने भाषा को सम्मान दिलाने के लिए मर भी सकते है 21 February 1997 में युनिसको ने बांगला भाषा के सम्मान में हर साल 21 February को International Mother Language Day सेलिबरेट करने का फैसला किया बेंगॉल पूरी दुनिया में अपने लिट्रेचर के लिए जाना जाता है भारत का राष्ट्रगान जनगनमन और भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम दोनों ही बेंगॉलीज ने लिखा है और इस सबसे पहले बांगला भाषा में ही लिखा गया था जनगनमने लिखा है रबिंद्रनाथ टेगोर ने और वंदे मातरम लिखा है बंकिम चंद्र चट्टोपाधाय ने बांगला लेंग्वेज दुनिया का एक मात्र ऐसा लेंग्वेज है जो किसी देश की आजादी का कारण बना वो है बांगला देश पूरी दुनिया में इंडिया, बांगला देश, पाकिस्तान, चाइना, जापान, फिलिपीन्स, थाइलैंड, जर्मनी, यूसे, ब्रिटेन, सब जगा पे बेंगॉली रेडियो स्टेशन्स चलते है और बेंगॉली न्यूस पेपर्स बिखते है बेंगॉली लोगों ने पूरी दुनिया में अपना नाम कमाया है रबिंदना टेगोर एशिया के पहले व्यक्ती थे जिनको नोबल प्राइज से सम्मानित किया गया था उसके बाद एक और बेंगॉली अमर्तिस से इनको भी नोबल प्राइज मिला था सत्यजीत रे आसकर पाने वाले भारत के पहले फिल्मेकर थे जिनको लाइफ टाइम अचीवमेंट का आसकर अवार्ड मिला था बेंगॉली ज एकेडमिक्स में भी बहुत आगे होते है चंद्रमुखी बासू जो की भारत की पहली महिला ग्राजुएट थी और जोसेफ बोस जो की भारत के पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनको डॉक्टर्स आफ लेटर्स का अवार्ड मिला था यूनिवर्सिटी आफ एडिनबग से प्रोशान्तो चौंद्रो भारत के पहले स्टैटिस्टिशन थे और राजेंद्रलाल मित्रा भारत के पहले इंडोलॉजिस्ट थे ऐसे पाच बेंगॉलीज है जिनको की भारत रत्न का पुरसकार मिला बिधान चंद्रो राय, सत्यजीत रे, अरुना असफ अली, अमर्त सेन और रविशंकर बेंगॉली आक्टर्स की लिस्ट तो बहुत ही लंबी है शायद लिस्ट खतम ही नहीं हो किशोर कुमार, अशोक कुमार, बिस्वजीत, शर्मिला टेगोर, जया बच्चन, रानी मुखर जी, काजोल, एटसेक्टरा, एटसेक्टरा बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि बेंगॉलीज बिजनस में उतना आगे नहीं होते पर ये फैक्ट नहीं है, बहुत ऐसे बेंगॉलीज है जिनने बिजनस की फील्ड में अपना बहुत नाम कमाया है उन में से कुछ है, विक की चक्रवर्ती, जो की स्वीडन के सबसे बड़े होटेलियर है सिधार्थ बासू, जो की बिक सिनर्जी के फाउंडर है अरुंदती भट्ताचारे, जो की State Bank of India की पहली महीला डारेक्टर है कुमार भट्ताचारे, बैरन भट्ताचारे, वार्विक Manufacturing Group के डारेक्टर है अमर बोस, बोस कॉर्पोरेशन के फाउंडर है बोस के स्पीकर्स और साउंड सिस्टम बहुत फेमस है वो अमर बोस की ही देन है अशोक शेखर गांगुली हिंदुस्तान यूनिलिवर के चेर्मेन है भासकर परमानिक जो की माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के चेर्मेन है और सूबीर रहा जो की ONGC के चेर्मेन है नीरज रॉय जो की हंगामा डिजिटल के फाउंडर है प्रोनोय रॉय जो की NDTV के फाउंडर है और रमन रॉय जिनको इंडियन BPO इंडिस्ट्री का जनक माना जाता है वो कौाट्रो के फाउंडर है शुबरो तो रॉय सहारा इंडिया के फाउंडर है अविक सरकार आनुंदो बाजार पोत्रिगा के फाउंडर है अगर हम बेंगॉली फिल्मेकर्स की बात करें तो शायद ये वीडियो खतम ही ना हो भारत के सबसे बेस्ट फिल्मेकर्स बेंगॉल से आते है नितीष चंद्र लाहीरी एशिया के पहले लॉयर थे जो की रोटरी इंटरनाशनल के प्रेसिडेंट चुने गए थे PC सरकार और PC सरकार जूनियर दुनिया के महान जादुगरों में से एक माने जाते हैं म्यूजिक के लिज तो नेवर एंडिंग है आर्डी बर्मन, एजडी बर्मन, किशोर कुमार, कुमार सानू, शान, श्रिया गोशाल, अरिजित सिंग, बपिलाहीरी बहुत सारे हैं दोस्तों इंडियन आर्मी में भी बेंगॉली इसका बहुत बड़ा रोल है इंडियन नैशनल आर्मी के फाउंडर एक बेंगॉली थे नेता जी सुभाज चंद्रबोस 1965 में जो इंडिया पाकिस्तान का युद हुआ था उस टाइम आर्मी के चीफ एक बेंगॉली ही थे जॉयन्तो नाच चौधरी इंडियन नेवी और इंडियन एर फोर्स में हमेशा से बेंगॉली का दबदबा रहा है एर मार्शल शुबरोतो मुखरजी और अरूप रहा जैसे बेंगॉली इंडियन एर फोर्स के चीफ रह चुके है एर कमांडर सुबिंद्र नात मजुमदार भारत के पहले मिलिटरी हेलिकॉप्टर पाइलेट थे इंडराल रॉय भारत के पहले एर फोर्स पाइलेट थे और उनको फ्लाइंग एज भी बोला जाता है अब बात करते हैं रिलिजिन की स्वामी विवेकानन्द, रामकृष्ण परमंस और राजा राम मोहनरोय को कौन नहीं जानता भारत की आजादी के आंदोलन में कहते हैं बेंगॉल का सबसे बड़ा रोल रहा है भारत की आजादी के आंदोलन की शुरुवात ही बेंगॉल से हुई थी जैसे कि सुभास चंद्रबोस, खुदीराम बोस, सूरिस सेन, रभिदनाद टेगोर, शामा प्रसाद मुखर जी ये सारे लोग भारत की आजादी के केंद्र बिंदु रहे अब बात करते हैं स्पोर्ट्स की मोनोतोष रोय, एशिया के पहले बॉड़ी बिल्डर थे जिनको मिस्टर यूनिवर्स का अवार्ड मिला था परेश लाल रोय, जिनको इंडियन बॉक्सिंग का फादर बोला जाता है सुधीर साहा, जो की पहली बार ग्रेको रोमन रेस्लिंग टेकनीक इंडिया में लेके आये थे सौरफ गांगुली, सौरफ गांगुली को कौन नहीं जानता है भारत के सबसे सफल कप्तानों में से एक, दुनिया के वन अफ दे बेस लेफ्ट हैंड़े बैस्मन और नई टीम इंडिया को बनाने वाले सौरफ गांगुली चूनी गोस्वामी, भारत के सबसे बड़े फुटबॉल प्लेयर, 1962 में इनको एशिया का बेस ट्राइकर का अवार्ड मिला था स्विमिंग में बूला चौधरी वो पहली वुमिन थी जिन्होंने सेवन सीज तैर के पार किया और आरती सहा भारत की पहली वुमिन और एशिया की पहली वुमिन थी जिन्होंने तैर के इंग्लिस चैनल पार किया मिहीर सेन पहले भारतिय थे जिन्होंने तैर के English Channel पार किया था Bengalis अपने राइटिंग्स के लिए भी जाने जाते है रबिंजनाथ टेगोर, शौरच चौंद्र चौट्टोपाद्धाय, बंकिम चौंद्र चौट्टोपाद्धाय बंगाल के ही थे तो दोस्तों ये थे कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स, बंगला लैंग्वेज और बंगॉल इसके बारे में वैसे तो लिस्ट बहुत लंबी है लोगों की, सबका नाम हम एक वीडियो में नहीं बता सकते है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें इस वीडियो को, शेर करें इस वीडियो को और कमेंट करें इस वीडियो पे जय हिंद, जय बंगला